Namaskar dosto, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपसे सॉरी बोलना चाहता हूं कि मैं अपने डिपार्टमेंट के काम की वजह से कुछ दिनों के लिए बाहर गया हुआ था, जिसकी वजह से आपके लिए रेगुलर वीडियो नहीं मिल पाई। तो दोस्तों, अब मैं वापस आ चुका हूं और आपके लिए आज के बाद में रेगुलर वीडियोस मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी में निकली भर्ती के बारे में। तो यहाँ पर ये दोस्तों इंडियन आर्मी के लेटेस्ट रैली की नोटिफिकेशन की डिटेल्स दी हुई है, जो कि मैं आपके लिए एक एक रैली के बारे में प्रॉपर वीडियो बनाकर बता चुका हूँ। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है दोस्तों वो है ये, यहाँ पर दोस्तों आर्मी रिक्रूटिंग रैली जामनगर, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों क्या है, वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन थे वो पहले से चल रहे थे, लेकिन फिर बाद में उनको क्लोज कर दिया गया और अब यहाँ पर ये दोस्तों रिवाइज्ड नोटिफिकेशन आई हुई है। तो ये रिवाइज्ड नोटिफिकेशन क्या है, इसमें कौन-कौन से पोस्ट की भर्ती होने वाली हैं और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले दोस्तों आपके लिए क्या है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपके कब से शुरू होंगे वो मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है दोस्तों, candidates who had registered for the rally at Devbhoomi Dwarka need not to register again. तो दोस्तों जिन कैंडिडेट्स ने देवभूमि द्वारका रैली के लिए पहले ही रजिस्टर कर दिया है उनके लिए इस भर्ती के लिए अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। उनके वही अप्लाई जो पहले अप्लाई उन्होंने किया हुआ है वही उनका मान्य होगा और वो इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। तो उसके बाद में है दोस्तों online registration submission application will commence from thirty days prior to the rally. तो अब जो दोस्तों ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं इस भर्ती के वो रैली से तीस दिन पहले स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो जैसे ही स्टार्ट होंगे मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद में दोस्तों candidates who could not register earlier, ठीक है, उनके लिए क्या है, तीस दिन पहले बता दिया जाएगा कि भाई आपका जो लिंक है वो एक्टिवेट हो चुका है, आप इस लिंक पे आकर अपना इंडियन आर्मी के ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर अपना जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर कौन-कौन से पोस्ट के लिए भर्ती हैं वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। यहाँ पर दोस्तों soldier general duty, soldier tradesman tenth pass और सोल्जर ट्रेड्समैन एट्थ पास, उसके बाद में सोल्जर टेक्निकल, उसके बाद में नर्सिंग असिस्टेंट की भर्ती यहाँ पर निकली हुई है। उसके बाद में है सोल्जर क्लर्क और स्टोर कीपर। तो काफ़ी सारे पदों पर दोस्तों भर्ती निकली हुई है, एक एक करके आपको सभी के बारे में बताएंगे। सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए आपकी एज लिमिट होगी साढ़े सत्रह से इक्कीस साल और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होना आवश्यक है।
आपकी हाइट दोस्तों जो यहाँ पर ली जा रही है वो 168 सेंटीमीटर है और आपका जो वेट है वो 50 केजी है और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपको क्लास टेंथ पास होना चाहिए, मिनिमम 45% आपके पास मार्क्स होना चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट में 33% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास। इसके लिए आपकी एज लिमिट साढ़े सत्रह से तेईस साल है। एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी जो है वो डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हाइट आपकी 168 है, वेट आपका 48 केजी है और चेस्ट आपका 76 सेंटीमीटर है। क्लास टेंथ आपको सिंपल पास होना चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट में 30% नंबर से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में आता है दोस्तों सोल्जर ट्रेड्समैन एट्थ पास। तो यहाँ पर आपके लिए दोस्तों साढ़े सत्रह से तेईस साल आपकी एज होनी चाहिए, 168 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए और 48 केजी आपका वेट होना चाहिए और आपकी जो चेस्ट है वो 76 सेंटीमीटर होना चाहिए, प्लस 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन आपको सभी में होना जरूरी है। तो दोस्तों सोल्जर ट्रेड्समैन एट्थ पास के लिए आपको पास करने के लिए कुछ नहीं करना है, केवल आपके पास में सॉरी एट क्लास की डिग्री होना चाहिए, मतलब एट क्लास का आपके जो सर्टिफिकेट है वो आपके पास होना चाहिए और आप इस भर्ती में सब अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में सोल्जर टेक्निकल में साढ़े सत्रह से तेईस साल तक एज लिमिट है। एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। उसके बाद में आपका दोस्तों जो हाइट है वो 167 सेंटीमीटर, वेट 50 केजी और आपकी जो चेस्ट है वो 76 सेंटीमीटर होना चाहिए। और दोस्तों इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपको टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट पास होना चाहिए with physics, chemistry and math और इंग्लिश। किसी भी सब्जेक्ट में पचास परसेंट मतलब ओवरऑल आपकी जो परसेंटेज है वो फिफ्टी परसेंट होना चाहिए और सिंगल सब्जेक्ट में आपके चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट के लिए दोस्तों साढ़े सत्रह से तेईस साल है आपकी हाइट आपकी दोस्तों एक सौ सड़सठ सेंटीमीटर मतलब वन सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर है। वेट और चेस्ट आपका सेम एज एबव है दोस्तों। उसके बाद में आपको यहाँ पर जो एजुकेशन में यहाँ पर थोड़ा सा बदलाव देखने को मिलता है, टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट पास होना चाहिए। सब्जेक्ट आपके पास में दोस्तों physics, chemistry, biology and English होना चाहिए। बाकी जो परसेंटेज है वो सेम है, ओवरऑल परसेंटेज फिफ्टी परसेंट और मार्क्स आपके फोर्टी परसेंट होना चाहिए, ठीक है। सोल्जर क्लर्क की बात कर लेते हैं दोस्तों। सोल्जर क्लर्क में भर्ती देखने के लिए आपको साढ़े सत्रह से तेईस साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए और आपकी डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होना चाहिए। 162 सेंटीमीटर आपकी हाइट, 50 केजी वेट और 77 सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए। सोल्जर क्लर्क के लिए आपको अप्लाई करने के लिए आपके पास में आर्ट, कॉमर्स, साइंस कोई भी सब्जेक्ट कोई फर्क नहीं पड़ता है दोस्तों यहाँ पर, लेकिन आपको यहाँ पर 60% ओवरऑल मार्क्स होना चाहिए और किसी भी सब्जेक्ट में 50% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है।
उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको फिजिकल डिटेल दिया गया है, तो फिजिकल डिटेल के बारे में आप सभी को पता ही होगा, अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर दोस्तों दो ग्रुप होंगे। फर्स्ट ग्रुप पाँच मिनट तीस सेकंड तक और सेकंड ग्रुप पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड तक। तो फर्स्ट ग्रुप वालों के लिए सिक्सटी मार्क्स दिए जाएंगे रनिंग में और सेकंड ग्रुप वालों के लिए फोर्टी एट मार्क्स। वहीं पर दोस्तों अगर आप दस पुलअप लगाएंगे तो आपको चालीस मार्क्स, नौ पुलअप्स लगाते हैं तो आपको तैंतीस मार्क्स, आठ पुलअप्स लगाते हैं तो सत्ताईस मार्क्स और सात पुलअप्स लगाते हैं तो इक्कीस और छः पुलअप्स लगाते हैं तो सोलह। मतलब कहने का यहाँ पर यह है कि आप अगर छः पुलअप्स भी लगाएंगे तो भी आप इस भर्ती में पास हो जाएंगे। तो दोस्तों अभी बात कर लेते हैं कि ये जो भर्ती है वो कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के लिए है। तो ए आर ओ अजमेर ने दोस्तों ये भर्ती निकाली है, जो कि दोस्तों army recruiting rally will held for eligible candidates for districts Jamnagar, Porbandar, Rajkot, Amreli, Bhavna Bhavnagar, Jamnagar, Surendranagar, Kutch, Gir smooth, ठीक है, गिर सोमनाथ और उसके बाद में दोस्तों बोटाड, मोरबी, देवभूमि द्वारका एंड दीव यूटी, ठीक है। तो इन डिस्ट्रिक्ट्स के लिए यहाँ पर दोस्तों भर्ती निकली हुई है। तो अगर आप यहाँ से बिलोंग करते हैं तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब भी जरूर करना। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।